आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। एक बार फिर हम एक नया वीडियो लेकर आए हैं। तो इस वीडियो में हम देखेंगे भगवान शनिदेव के वे उपाय जो कि हमारे भाग्य को बदल सकते हैं, कैसे एक गरीब को अमीर बना सकते हैं। कहते हैं कि जिस व्यक्ति पर शनिदेव की कृपा होती है उसका भाग्य बदलने में अधिक समय नहीं लगता, इसलिए शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए उनका पूजन अवश्य करें। शनिवार का दिन भगवान शनिदेव को समर्पित है और इस दिन विधि विधान के साथ उनका पूजन किया जाता है। शनिदेव को न्याय का देवता कहा जाता है क्योंकि वे लोगों को उनके कर्मों के अनुसार फल देते हैं। यदि किसी व्यक्ति पर शनिदेव की कुदृष्टि पड़ जाए तो उसे जीवन में शारीरिक और मानसिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में शनिदेव को प्रसन्न करना बेहद जरूरी है और इसके लिए शनिवार के दिन उनका पूरे विधान के साथ पूजन करना चाहिए। इसके अलावा ज्योतिष शास्त्र में शनिवार के कुछ उपाय बताए गए हैं जिन्हें अपनाने से मनुष्य के सभी दुख दूर होंगे। नंबर वन, यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में शनि दोष है तो उसे शनिवार के दिन भगवान शनिदेव का पूजन करना चाहिए। इसके साथ ही शनि चालीसा का पाठ भी करना चाहिए। ऐसा करने से शनि दोष का जो प्रभाव है वह कम होता है। शनि के प्रकोप से बचने के लिए शनिवार के दिन छाया दान करें। इसके लिए एक कटोरी सरसों का तेल लें और उसमें अपना चेहरा तेल में देखें और तेल को दान कर दें। यह उपाय शनि के प्रकोप से बचाने में लाभदायक होता है। शनिवार के दिन काले रंग के कुत्ते को रोटी खिलाना भी शुभ होता है, लेकिन रोटी पर सरसों का तेल जरूर लगाएं। इससे शनिदेव प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। शनिवार के दिन भगवान शनिदेव के मंदिर जाएं और शनिदेव के समक्ष तेल का दीपक जलाएं और उसमें काले तेल के कुछ दाने मिलाएं। इसके बाद पीपल के पेड़ में जल अर्पित करें और कम से कम पीपल की सात परिक्रमा लगाएं। शनिवार के दिन हनुमान जी का भी पूजन किया जाता है क्योंकि यह दिन हनुमान जी को भी समर्पित है। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में शनि दोष है तो उससे छुटकारा पाने के लिए शनिवार के दिन हनुमान जी का पूजन करने से शनि दोष का जो प्रभाव है वह कम होता है। शनिवार के दिन चींटियों को आटा और मछलियों को दाना डालना भी अच्छा माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि किसी को नौकरी में तरक्की नहीं मिल रही है तो उसे यह उपाय अपनाने से जरूर लाभ मिलेगा। शनिदेव को तेल चढ़ाते समय हमें इस मंत्र का जाप अवश्य करना चाहिए। नमस्ते कोण संस्थाए पिटगलाय नमोस्तुते, नमस्ते बभ्रुरूपाय कृष्णाय च नमोस्तुते, नमस्ते रुद्रदेहाय नमस्ते चांतकाय च, नमस्ते यम संघाय नमस्ते सूर्य विभो, नमस्ते यमंत संघाय शनिश्चरे नमोस्तुते, प्रसादम कुरु देवेशे दिनस्य प्रणतस्य च। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए आपको उगते सूरज के समय लगातार तैंतालीस दिनों यानी रविवार को छोड़कर शनिदेव की मूर्ति पर तेल चढ़ाना चाहिए। शनिदेव को प्रसन्न करने का यह उपाय शनिवार के दिन ही आरंभ करना चाहिए। दशरथ स्रोत का पाठ करें। इनमें सबसे आसान उपाय है प्रत्येक शनिवार को ग्यारह बार महाराज दशरथ द्वारा लिखा गया दशरथ स्रोत का पाठ। शनि महाराज ने स्वयं दशरथ जी को वरदान दिया था कि जो व्यक्ति आपके द्वारा लिखे गए स्रोत का पाठ करेगा उसे मेरी दशा के दौरान कष्ट का सामना नहीं करना होगा। शनिवार का उपवास रखें। शनिदेव को शांत रखने के लिए शनिवार को व्रत रखें और काली गाय या भैंस को उड़द, तेल, तिल, नीलम, रत्न और ब्राह्मण को काला कंबल, कपड़ा या लोहा दान करें। अगर आप शनि दोष से पीड़ित है तो इस दिन काली उड़द व कोयले की एक पोटली बनाएं, उसमें एक रुपये का सिक्का रखें। इसके बाद इस पोटली को अपने ऊपर से उतार कर किसी नदी में प्रवाहित कर दें जिसमें मछलियां रहती हो, और फिर किसी हनुमान मंदिर में जाकर राम नाम का जप करें। इससे शनि दोष का जो प्रभाव है वह कम हो जाएगा। शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष के चारों ओर सात बार कच्चा सूत लपेटे। इस दौरान शनि मंत्र का जाप करती रहना चाहिए। यह आपकी साढ़े साती की सभी परेशानियों को दूर ले जाता है। धागा लपेटने के बाद पीपल के पेड़ की पूजा और दीपक जलाना अनिवार्य है। साढ़े साती के प्रकोप से बचने के लिए इस दिन उपवास रखने वाले व्यक्ति को दिन में एक बार नमक विहीन भोजन करना चाहिए। इसके लिए आपको काली गाय के माथे पर तिलक लगाने के बाद सींग में पवित्र धागा बांधना होगा और फिर धूप दिखानी होगी। गाय की पूजा करें। अंत में गाय की परिक्रमा करने के बाद उसको चार बार बूंदी के लड्डू, उड़द, तेल, तिल भी खिलाएं। यह शनिदेव की साढ़े साती के सभी प्रतिकूल प्रभावों को रोकता है।